आयोध्या बिधान सभा से भारतिय जन्ता पार्टी ही जीती है लोग सभा आ रही है यहां का जो इतिहास है वो दो दो बार का है इस बात को पार्टी ने ध्यान नहीं दिया इसी करण रह गई करण जी की जीत नहीं है द्या के संतों की जीत है लोग सबा चुनाव में भाजपा के अयुध्या से चुनाव हारने पर देश ही नहीं बल्कि देश के बाहर भी चर्चा हो रही है इसको लेकर अब भाजपा के पूर्व सांसद ब्रद्भूशन शर्ण सिंग का भी बयान सामने आया है शुक्र बार को अयुध्या पहुचे पूर्व सांसद ने कहा कि यहां का इतिहास दो दो बार का रहा है पार्टी ने इस पर ध्यान नहीं दिया इसलिए उन्हें यहां हार का सामना करना करना पड़ा है कैसर गंज से अपने बेटे करन भूशर सिंग की जीत को उन्होंने अयुध्या के साधू संतों की जीत बताया है उन्होंने क्या कहा सुनिए यह तो सर्बिदित था कि तीसरी बार मोदी जी प्रधान मंतरी बनेंगे और यह उम्मिद बिपक्ष के लोगों को भी पता था कि प्रधान मंतरी मोदी जी बनेंगे तो देश इसको लेकर के खुस है देखे आयोध्या बिदान सभा से भारतिय जन्ता पार्टी ही जीती है लोग सभा आ रही है लोग सभा ये एक क्यानवे से भारतिय जन्ता पार्टी के पक्ष में आई है उसके पहले निर्मल खत्री जी रहे अपने बर्मा जी रहे मितरसेन जी रहे और ये दो बार ललू सिंग रहे तो यहां का जो इतिहास है वो दो दो बार का है इस बात को पार्टी ने ध्यान नहीं दिया इसी करणे सीड हर गई करण जी के लिए कुछ क्या कहना चाहेंगे करण जी की जीत नहीं है यह द्याके संतों की जीत है देखिए जिसमें सबसे ज़्यादा लोग परसंद रहे सबको न्याय मिले सबको भोजन मिले सबको बस्तर मिले सबके आप पास आवास हो तो इसी को राम राजी कहते है जिसमें लोग दुखी नहों सबके लोग आवादा है मिलेता है यह लोग कि जी